Hello guys, welcome back to the new video. तो गाइस सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे हाथ में यहाँ पे दो HDFC के Credit card हैं। दोनों ही Credit card जो रुपे वेरिएंट के साथ आता है, यहाँ पे आप ध्यान से देख सकते हैं। पहला Credit card यहाँ पे आप देख सकते हैं Tata new plus credit card है एंड दूसरा जो Credit card है वो money back plus credit card है। एंड गाइस आपको पता है कि जो रुपे वेरिएंट Credit card है उसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि आप इस कार्ड को जो है डायरेक्ट यूपीआई के साथ लिंक करके और यूपीआई पेमेंट डायरेक्ट आप कर सकते हो। किसी भी मर्चेंट का क्यूआर कोड स्कैन करोगे, बार कोड स्कैन करोगे और आप डायरेक्ट अपने इस Credit card से या फिर इस Credit card से डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हो। तो इसका सबसे बड़ा बेनिफिट यही आपको देखने को मिलता है, इसीलिए रुपे वेरिएंट को सबसे ज्यादा अहमियत दी जा रही है आज की डेट में अपने भारत देश के अंदर। तो गाइस बात करेंगे इस वीडियो के अंदर जो ये Credit card है, इन Credit card को जब हम गूगल पे, फोन पे, पेटीएम के अंदर लिंक कर लेते हैं तो कौन कौन से क्यूआर कोड को स्कैन करके Credit card का ऑप्शन आता है और, और किस क्यूआर कोड को स्कैन करके जो है Credit card का ऑप्शन नहीं आता, जानेंगे इस वीडियो के अंदर पूरी जानकारी। अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। एंड गाइस चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ जो मेरे फोन के अंदर गूगल पे है उसके अंदर मेरे कौन कौन से rupay credit card जो है ऐड पहले से शो हो रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, तो जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे रुपे वाले ऑप्शन में चले जाता हूँ, यहाँ से हटा देते हैं इसको, यहाँ पे चलते हैं बैंक के पास। तो गाइस यहाँ पे आप ध्यान से देख सकते हैं, ठीक है, ऊपर दो अकाउंट चल रहे हैं, ये भी अकाउंट है। एंड यहाँ पे जो आप नीचे की तरफ देख रहे हैं दो मेरे HDFC के rupay credit card जो है ऑलरेडी लिंक है गूगल पे के अंदर। तो यहाँ पे सपोज करो मुझे, मैं कोई भी बार कोड स्कैन करता हूँ, क्या मैं यहाँ से पेमेंट कर सकता हूँ या नहीं कर सकता हूँ? ठीक है, तो क्यूआर कोड मेरे पास यहाँ पे पड़ा हुआ है, ये भारत पे का क्यूआर कोड है गाइस। ठीक है, तो ये मेरा भारत पे का मर्चेंट अकाउंट है एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास जब मैंने इसको बार कोड को स्कैन किया, स्कैन हो चुका है। एंड यहाँ पे जो है वो दिखा भी रहा है, डिटेल वगैरह दिखा रहा है, नाम दिखा रहा है। एंड यहाँ पे मैंने टेन रुपीज़ सेंड किए गाइस। जैसे ही मैं यहाँ पे टैप करता हूँ, यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है कि आप कौन से कार्ड से जो है पेमेंट करना चाहते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ठीक है, जैसे ही मैं एरो पे क्लिक करूँगा तो जो भी मेरे Credit card इसके अंदर लिंक होंगे, बैंक अकाउंट लिंक होंगे, वो यहाँ पे आ जाते हैं। सबसे टॉप पर जो प्राइमरी कार्ड बना हुआ है, जो मेरा HDFC का money back plus credit card है, वो यहाँ पे शो हो रहा है लास्ट में फोर सिक्स के डिजिट के, एंड दूसरा वन नाइन एंड लास्ट में यहाँ पे शो हो रहा है नाइन जीरो। तो ये दो Credit card है जहाँ पे मैं चूज करके यूपीआई पेमेंट कर सकता हूँ। बाई डिफॉल्ट पहले इससे करके देख लेते हैं जो सबसे टॉप पर है। मैं यहाँ पे पे नाउ पे क्लिक करता हूँ एंड गाइज यहाँ से मेरे से यूपीआई मांग रहा है। ठीक है, जो मैंने यूपीआई पिन इसके अंदर सेट की हुई है, मैं वो भी जो है यहाँ पे डाल देता हूँ एंड यहाँ पे सेंड पे क्लिक कर देता हूँ। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं मैसेज में क्या आ रहा है, यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं, payment was decline, could not complete payment, if your card was charged you will get a refund within the next three days. तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं पेमेंट यहाँ पे इस वाले कार्ड से नहीं कर पाया हूँ, जबकि मेरे को यूपीआई पे यूपीआई पिन भी मेरा ठीक है एंड मेरे कार्ड की डिटेल भी ठीक है। तो चलिए गाइस मैं अब जो है यहाँ से दूसरे कार्ड से पेमेंट करके देखता हूँ। मैं बार कोड को जो है दोबारा से स्कैन कर लेता हूँ।
मैंने बार कोड को स्कैन कर लिया। एंड गाइस यहाँ पे जो है मैं दोबारा से टेन रुपीज़ डाल देता हूँ और यहाँ पे टैप पे क्लिक करता हूँ, कार्ड को सिलेक्ट करता हूँ दूसरे वाले को, ठीक है। एंड यहाँ पे मैं पे नाउ पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही मैं पे नाउ पे क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पे डिटेल डाल रहा हूँ, सबमिट पे क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पे देखते हैं तो गाइस यहाँ पे भी आप देख सकते हैं दोनों कार्ड में सेम इशू आ रहा है, सेम एरर आ रहा है। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं अब की बार मैंने जो यहाँ पे जो मेरा पेटीएम का क्यूआर कोड है मैंने उसको स्कैन किया है। यहाँ पे ये क्यूआर कोड है पेटीएम का, तो इसके ऊपर मैंने टेन रुपीज़ डाले यहाँ पे। एंड उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं चूज अकाउंट कि आप कहाँ से पे करना चाहते हो, वो ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ। एंड यहाँ पे अब मैं टैप पे क्लिक करता हूँ तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ क्यूआर कोड ऐसे हैं, ठीक है, जिस पे आप स्कैन करने के बाद यहाँ पे देख पाएंगे कि Credit card का ऑप्शन आपको नहीं देखने को मिलेगा, सिर्फ अकाउंट्स दिख रहे हैं, तीन अकाउंट लिंक है, तीनों अकाउंट दिख रहे हैं, बट यहाँ पे कोई भी Credit card का ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलेगा। rupay credit card यहाँ पे लिंक शो हो ही नहीं रहा है। सो गाइस अब मैं आप लोगों को सेम चीज जो है यहाँ पे मैंने फोन पे खोल लिया है और फोन पे के अंदर भी मैंने अपने दोनों कार्ड को जो है लिंक कर रखा है। कैसे मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे टैप करेंगे तो आप यहाँ पे देख पाएंगे ये मेरा मेन अकाउंट यहाँ पे लिंक है एंड ये एच डी एफ सी का जो है आप देख सकते हैं लास्ट में फोर सिक्स है, ये मेरा जो है एस बी आई का Credit card इसमें लिंक है मनी बैक प्लस वाला। एंड ये जो लिंक है गाइस ये है टाटा न्यू वाला, यहाँ पे आप देख सकते हैं नाइन जीरो। तो दोनों Credit card जो है मैंने यहाँ पे लिंक करे हुए हैं। अब मैं यहाँ पे बार कोड को स्कैन करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करेंगे एंड बार कोड को मैं स्कैन कर लेता हूँ। तो गाइस यहाँ से मैंने बार कोड को स्कैन किया तो इस बार कोड के ऊपर तो मैसेज इसने दे दिया यहाँ पे unable to verify this Q R code, ठीक है, यानी कि इस क्यूआर कोड को ये जो वेरीफाई नहीं कर पा रहा है, यहाँ पे आप देख पाएंगे। मैं दोबारा से करके आपको दिखा देता हूँ, ये देख सकते हैं आप, ठीक है, आप यहाँ पे देख पाएंगे मैसेज आ जाएगा। अभी मैं इसको क्यूआर कोड स्कैन करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या मैसेज आ गया आपको, जैसे मैंने बताया था कि unable to verify the Q R code, तो यानी कि इस क्यूआर कोड को तो ये फ़ोन पे के थ्रू स्कैन ही नहीं हो रहा है, जबकि ये सेम क्यूआर कोड जो है गूगल पे स्कैन कर रहा है, बट पेमेंट मेरी डिक्लाइन हो रही है। अब गाइस सेम चीज़ मैं आप लोगों को यहाँ पे पेटीएम खोल के दिखाता हूँ। पेटीएम के अंदर भी मेरे जो कार्ड है वो लिंक है, मैं आपको वो दिखा देता हूँ यहाँ पे क्लिक करके, ठीक। तो गाइस यहाँ पे आप देख पाएंगे मेरे सारे कार्ड जो है वो यहाँ पे लिंक है, फोर सिक्स वाला भी है, नाइन जीरो वाला भी है। अब मैं आपको यहाँ से पेमेंट को जो है स्कैन करके आपको पेमेंट दिखा देता हूँ एक बार। तो मैं बार कोड स्कैन कर रहा हूँ गाइस, यहाँ पे आप देख पाएंगे, ठीक है। इस बार कोड का मैंने स्कैन किया, यहाँ पे ऐसा कोई एरर नहीं आया कि इसने उसको उठाया नहीं है या फिर ये गलत है, इनवैलिड है। यहाँ पे मैं टेन रुपीज़ डाल रहा हूँ गाइस, ठीक है, आपकी नॉलेज के लिए। एंड यहाँ पे जो है मैं यहाँ पे चेक कर रहा हूँ कि मेरे जो कार्ड हैं वो शो हो रहे कि नहीं हो रहे। यहाँ पे आप ध्यान से देख लो गाइस, ठीक है, ये वो दो कार्ड हैं, फोर सिक्स वाला और नाइन जीरो वाला। एंड इसके ऊपर जो अगर आप पेटीएम से किसी क्यूआर कोड को स्कैन करते हो मर्चेंट अकाउंट को, तो आप यहाँ पे ध्यान से देख सकते हैं अभी भी कोई ऐसा ऑप्शन नहीं हाईलाइट हो रहा है। यहाँ पे लिखा आ रहा है कि you can pay using Paytm wallet only to pay user. यहाँ पे आप देख सकते हैं आप Credit card का ऑप्शन यहाँ पे हाईलाइट नहीं हो रहा है, rupay credit card से आप पेटीएम से पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं। तो गाइस मैंने यहाँ पे आप लोगों को लाइव प्रूफ करके दिखाया कि मेरे साथ जो है क्या प्रॉब्लम हो रही है। हो सकता है कि आप लोग भी इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हो। अगर आपके पास rupay credit card है और आप उसे यूपीआई पेमेंट नहीं कर पा रहे हो या फिर कर पा रहे हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, क्योंकि मैं इन कार्ड से जो है ना ही पेटीएम के थ्रू पेमेंट कर पा रहा हूँ, ना ही गूगल पे के थ्रू पेमेंट कर पा रहा हूँ, ठीक है।
हाँ, मैंने इस कार्ड को एक बार यूज़ किया था, तब ये वर्किंग था। मैंने पेट्रोल पंप पे इसको यूज़ किया था, जो नाइन जीरो वाला Credit card है। तो गाइज वहाँ पे जो है उनका फ़ोन पे का जो क्यूआर कोड था वहाँ पे मैंने एक बार स्कैन जरूर किया था। तो स्कैन किया तो वहाँ पे मेरा इसका ऑप्शन हाईलाइट हो गया था Credit card का, एंड वहाँ पे पेमेंट भी सक्सेसफुली हो गई थी गाइज। बट यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास जो पेटीएम है, इनके पेटीएम वॉलेट का जो हमारा क्यूआर कोड होता है या फिर हमारे पास पेटीएम का मर्चेंट अकाउंट होता है उसका क्यूआर कोड होता है, उसको स्कैन करो तो वहाँ पे पेमेंट डिक्लाइन हो रही है, शो होता है बट पेमेंट डिक्लाइन होती है। अगर आप पेटीएम से उस rupay credit card को स्कैन कर रहे हैं किसी मर्चेंट अकाउंट के क्यूआर कोड को, जैसे मैंने आपको बताया भारत पे का मर्चेंट अकाउंट था, उसको वो स्कैन ही नहीं कर रहा है, तो उसको इनवैलिड बोलता है। फोन पे भी इनवैलिड बोल रहा है एंड पेटीएम पे वो जो स्कैन करेगा तो आपको जो है जो rupay credit card है वो हाईलाइट नहीं हो रहा है, ठीक है। तो गाइज ये जो प्रॉब्लम आ रही है मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी है, हो सकता है कि आपको आ रही हो। अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अगर आपके पास इसका कोई हल है, जवाब है, मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप जरूर से बताना गाइज, ठीक है। तो ये छोटी सी जानकारी थी, मैंने सोचा चलो आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। मैं इसके रिगार्डिंग जो है एच डी एफ सी में बात करूंगा कि मेरे जो Credit card है मैं उनसे यूपीआई पेमेंट क्यों नहीं कर पा रहा हूँ, तो उसका वो रीज़न बताएंगे, ठीक है। तो चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप लोगों को वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना गाइस।